नमस्कार स्वागा थे आप सभी का अब मैं हूँ आपके साथ हितेश व्यास और आप देख रहे हैं मद्धिपदेश चतीजगर का सबसे लोकप्री एलेक्शन कारिक्रम जन कारवा चतीजगर में जहां जहां भगवान श्री राम के कदम पड़े वन गमन के उसी पत्व पर लगातार आगे बढ़ते हुए सीता मढ़ी हर चौका से हमने इस कारवा की शुरुआत की थी और धीरे धीरे सरगुजा के पहाड़ों से होकर गुजारता हुआ अब जिला दर जिला ह हम पहुंच चुके हैं 36 गड़ के मैदानी अलाके में आज हम मौजूद हैं बेमितरा में बेमितरा की बात करेंगे बेमितरा के तमाम एहम लोग यहां पर मौजूद हैं आम जनिता मौजूद हैं उनसे सवाल जवाब के सिलसले को शुरू करेंगे जानने की कोशिश करेंग लोग जादा रहते हैं वोटर्स की संख्या की आधार के भी अगर देखें तो कुल मिलाकर यहाँ पर तीन विधान सभा है और तीन विधान सभा में साजा नवागर और बिमितरा विधान सभा की बात करें 2013 में जो नतीजे निकल के सामने आये थो तो तीन की तीन सीट भाजप संभाला है तो कुल मिलाकर राज़्ितिक तोर पर भी यहाँ पर प्रतिनीद्धी मिला है लेकिन क्या उस तरह का विकास इस एलाके में हुआ जन्यता क्या सोचती है यही जानने समझने के लिए आज हम यहाँ पर मौजूद है और हमारी बीच में तमाम जन प्रतिनी थी यहाँ पर मौजूद है जो दावेदार है वो भी यहाँ पर मौजूद है और बड़ी संख्या में लोग अभी भी इस कारेक्रम में शामिल होने के लेकिन जैसे कि हमारी रवायत से सबसे पहले कारक्रम शुरुवात करने से पहले शपत लेते हैं हम लोकतंत्र की आप सबसे निविदने कि अपने स्थान पर खड़े हो ये एक शपत के साथ शुरुवात करते हैं अपने हाथ आगे के जिगा शपत हम लेंगे मैं भारत के लोक चुनाओं होंगे, अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर करूंगा, बहुत बहुत धन्यवाद, तो यगर फिर से आप समी का हरदिक स्वागत अमारे इस खास कारेक्रब में और शुरुवात करते हैं, चुकि जैसा मैंने शुरुवात मताये कि जनता का मंच है, तमाम जन प्र मुद्दों को लेकर क्या कहते हैं, क्या मुद्द्य उनके पास में है, विकास की स्थिति में विमत्रा को वो कहां पाते हैं, जी बताई। है और उखड गया, सिमेंट गयाफ है, गिट्टी और गिट्टी है, तो इतनी भरस्टाचार क्यों? और गवठान युजना की बात करों, तो क्रिशी मंत्री के छेत्र मुधा भाठा में हैं, जाके देख लेजे कि क्या है, कि सानों के द्वारा और सतिस गड़ी में कहावत ह है, कि बैला हरे मंगनी के कांदी घलो उधारी गोर्रह परोसीत को उटना है संगवारी, बिन पानी के नर्वा बंधा गे गर्वा बिन गवठान और बारी के साग नंदा गे घुर्वा होगे बैमान, ठीक है, तो कोई मिलाकर इनों ने साजा विदान सभा से अपनी बात हमें जो विकास हुआ है कॉंग्रेस के द्वारा उसको देखने के लिए धरातल पर आप लोग यहां पहुंचें उसके लिए मैं आपको साधर धन्यवात करता हूं और मैं पूछना चाहता हूं भाजपा वालों से, मैं पूछना चाहता हूं भाजपा वालों से, उनके सांस सबाखे ग्राम सिमरिया सिमर्य पंचायत में रहता हूं आज तक मेरे पंचायत में कांग्रेस सरकार दुआरा एक रुपे काभी काम नहीं हुआ है ठीक है हमारे बीच में आशीश चापड़ा जी है जो कि स्थाने विधायक है उनके पास चलते हैं आशीश जी क्या कहेंगे क्या आंकलन करेंगे अपने सवालों के सिल्षले को भी शुना देज़े सबसे पहली बात परिजना की दोजार अठ़ार में जब से मानिमू की मंत्रि बूपेश बगेल जी के नेतिरत नो में कांग्रेस की सरकार बनी है आरती लोगों से लोगों को संपन करने का काम कांग्रेस की सरकार के माद्ध्यम से किया है चाए मैं गौधहन c. माध्यम से आज उद्योग, हमारे ग्रामीन लोग उद्योग का काम कर रहे हैं, आप मेरे विधान साब अच्छेतर में साकरा में जा के देखिए, बहुत सुन्दर स्टेशनरी का काम महा की जो यूवा बेरुजगार है, उनको रीपा के माध्यम से रुजगार देने का काम किय है, बहुत सारी ऐसी योजना है, अगर मैं गिनाना शुरू करूँ तो मैं समस्तों की समय कम पड़ जाएगा, और जो उगली उठा रहे हैं, पंदरा साल आपने एक गौठान बता दीजिए, पूरे प्रदेश में, कि आप एक गौठान किस्ट, आप साजा की बादेशनरी क नवगड को लेकर भी बात उठ रही है, क्या कुछ कहेंगे? और ना सरपंच आज रो रहे हैं, कोई पंचायत में एक रुपिया का काम नहीं है, और अपने कारकाल में जो विकास के काम किये हैं, उसको अगर गिनाऊंगा, तो घंटों लग जाएगा, चीक है, चले मैं इस पर भी सवाल करूँगा, लेकिन यहां से जो उन्हेंने सवाल 15 साल में क्या हुआ है, हम बोढ़ते हैं, चार साल, सारे चाल में क्या हुआ है, यह आपको कहीं भी चले जाओ, कोई रोड ने चले जाओ, वहां आपको काम के सिवाए और को जुशता को यह नहीं दिखता, उन्होंने जो प्रस उठाया है, जो साजा में जो कभी जो कलपना था उस प्रकार के जो नहन नाली आ रहा है और वहां से पानी जो आएगा वेरिया से अरश लेकर आप विश्यं मन्तुरी के काहर विध्याल है सबस्क्राइब पानी पहुंच करते पानी पहुंचे है पूला किसानों का हरा भरा रहेगा पैला साज novo बाफनाजी अभी साजा के लिए बेमेत्रा के हमारे जनप्रतनिदी कह रहे थे मैं कहना चाहता हूँ कि साजा विदासभा की जितनी दुर्गती है उतनी 36 गड़ में किसी विदासभा की दुर्गती है वहाँ पर इतना बड़ा कांड़ भी हुआ है विलनपूर का मगर वहाँ के छेत्र के विदायक आके जहांके तक नहीं है और ये मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, ये मनुहार पत्त, जिसमें साब साब लिखा हुआ है, सब्बो किसान के सब्बो बेंक के पूरा करजा 10 दिन के अंदर माँ, वहाँ पर लिखा हुआ पाँच एच पी और घर के बिजली बील फ्री, और उसके लिए हम लोगों ने म मौझूद है, उनसे जवाब लेते हैं, आप कुछ कहना चाहेंगे, जो इन्होंने जो कहा कि करजा माफ वाली बात है, तुम्हें ये जरूर बता देना चाहता हूँ कि हमारी सरकार जब से आई हर किसानों का करजा माफ हुआ है, ये जुड बोलते हैं कि करजा माफ नहीं और हमारी सरकार ने 10,000,000 करोड रुपए पूरे प्रदेश के किसानों का करजा माफ किया है, इनकी जब 15 साल सरकार रही, छोटे मोटे करज के तले किसान दप के आत्मत्य करने में मजबूर हो जाते थे, आज हमने 20 कुंटल, इस साल से हम 20 कुंटल धान खरीदने जाने प्र को पुना पंदर के उंटल किया है, तो कुल्मेलागर धान खरीदी को लिकर सवाल खड़ो रहे हैं, आप कुछ कहना चाहरे थे, बताइए, मैं ये बोलना चाहता हूं, कि नर्वा घुरुवा घर्वा बारी, छट्थीस गडռ के चिनहारी, ये मानी भुपेजवएर, ये बिन्दुम डाले है, मुख हमेसा नर्वा घुरुवा घुरुवा बारी, लेकिन, भै कांगरेस भाईas से पुछना चाहता हूं, कि कहा नर् गरवा और कहां घुरवा और कहां बारी और बारी में किसान लोग क्या का उपच कर रहे हैं यह मैं पूछना चाहता हूं सवाल वो यह पूछ रहे हैं कि आप लोगों ने 15 साल में क्या किया हाँ यह स्तिती है आज यह पानी की बात कर रहे हैं नहर के माध्यम से बेरला के नहरों में पानी आएगा आज लोगों को पीने की पानी नसीब नहीं हो रही है बेमे तरह में लोगों को मिठा जलनी मिल पा रहा है बेरला बलाक पुरा सुखा पड़ा हुआ है गाओं गाओं में नल जल मिसन योजना में इतना जादा भ्रष्टाचार हो रहा है ठेके दाल लाल हो रहा है जन प्रत्नी धी लाल हो रहा है और काम चारों तरह पूरा डबा गोल है और किसान की स्थिति बड़ी बुरी स्थिति है यहां किसी पधान शेत्र है बेमे तरह में लेकिन किसान का विकास नहीं हो रहा है किसान को और किसी का ध्यान नहीं है धान खरी अगर यहां पर पीने के पानी की समस्या है बाकित अमाम समस्या है खाद वात को सेकर समस्या है तो वागई में गंभी स्थिति में आप कुछ बताना चाहना है इसमें जी भारती जंतेपाटी बहुत लंबे-लंबे फेंक रहे हैं जरसल में यह लोग 15 साल किये हैं राज्य आखरी आखरी में हमारे राज्य के जितने वी जंता और किसान हैं उनको टीपी न और फूटा मोबाइल देकर चले गए मेरे भाई भारती जंतापाटी ने पंद्रा साल में गायों का ख्याल नहीं रखा आज भुपेज बगेल जी ने नर्व गर्वा गुरो बारी करके हर गामे का उठान कर निर्मान कर रहे हैं बहीं के महिने में यह लोग देखने जा रहे हैं क्या किसान है कि यह लोग बैपारी हैं दान और 20 कॉंटाला और 2800 रुपिया में जब कि लूट रहे हैं धान का धान खरीदे रहे हैं धान खरीदी में यह लोग बता दें 74,000 करोर रासी सम्मानी मोदी जी के द्वारा दिया गया है यह लोग मात्र मात्र 12,000 करोर की रासी दे करके धान धान के वाहवा ही लूट रहे हैं आज यह लोग बात कर रहे हैं नर्व गर् गुर्वरी में दूसरा एलोग भःष की बात कर रहें इतना देंगे अरे लोग तो घोषना कियते गोषना पचीसे रूपे मिल्हान करेंगे रासी कितने किस्तम दे रहें भटका भटका कि किसानों को दे रहें या लोग दो साल के नहीं दिया लोग तो बोले थे बोनस दो साल का पूर शम्देंगे तीक है वह पीछे देखे जनता का मध्रें जंता को भी मंस देते हैं यहां पर बीच में लड़की की साथ गलत भामला हुआ थे कांग्रेस पाल्टी के कांग्रेस के वजय से हुआ थी जी बोली बोली कांग्रेस आरक्षन जो है उसको पुरा खत्म कर दिया है आत्माना निस्कूल इस प्रदेश में एक हजार से बाब होगा लेकिन रोस्टर प्राली नहीं लेकर सब्सक्राइब रगे प्रतेक इसकूल से बढ़ती के गया है और एस टीस्कार अक्षन का खात्मा किया है यह सतनामी समाज नभद सी समाझ के लिए सबसे दढ़नाक मिसद्ञ है और गिरोद्पूरी के लिए आज तक भाजबाने जितना काम किया है उतना कांग्रेस ने विधायक से पूछना चाहता हूँ अभी उन्होंने गौठान की बात कही है तो बेमेत्र विधान सभा में किस गौठान में गौम उत्र की खरेदी और गोबर की खरेदी हो रही है बताईए क्योंकि हम लोग सभी भग सभी गौठानों का निरक्षण के हैं और रोजगार की ब ददूआगा लेकिन उसका विरोत को नहीं के मानी इक बतायां कि ठीक में यहांसे जो अनने सिरे सवाल में पंधार के विकास को लेकर टाउन में विधायक जीग बोलए वनक्राशन की ड्री है सर जी मैं आपके मंच के माध्यम से एक खोक्मा वाले भाई मल ये बताना चाहता हूं सबसे पहली हमार बिमेत्र विधायक जिल धन्यवाद देना चाहता हूं कि बाजू में हमार सहाकारिता मंत्री पहली रही से बगहल जी है लेकिन हम वाले एक खन भी सुसाइटी खूल है ऐसे जरबी जनकारी नहीं है अब हमार बिमेत्र विधायक अब मानने भुबेश बगहल जी कि नेत्रित्व में हमार बिमेत्र सहीट पुना खाय कमयल नहीं जावा थे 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 अपन गाव में ही रोजगार मिला ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है आरोप प्रत्यारोप लगातार चल र करता हूं यहां 36 गड़ भुपेश सरकार ने नर्वा गरवा घुरवा बारी 36 गड़ का चार चीनहारी कई सैखड़ों कड़ोर बेनर पोस्टर में लगाये हैं बागी एक मेरे को एक गवठान एक भी घुरवा एक भी बाड़ी एक भी नाला आप दो साल से मैं मांग करूं एक बढ़ा दिखा दें उसका मरब जिन्दगी भर गुलामी कर दूंगा ठीक है ठीक है यहां से बोली तो देर पहले यह सिवारी जी बोल रहे थे कि किसानों को धान के खरीदी में कट्टा देना पड़ता है जैसे भी है मैं एक जिया का किसान हूं स्वाय हम खुद मैं धान ब भूपेस है तो भरोसा है हमारे विधायक जी भी है उन्होंने बहुत भी कास काम किए है ग्रामी रंचलों में भी बहुत अच्छा काम किए है इसके लिए मैं बहुत भूद धन्यवाद देना चाहता हूं अपने विधायक जी को और भूपेस सरकार को आपको कई सारी सब्सक्राइब दिएप्या प्रानी छेतर में प्रमुसन के चलते प्राइमरी इस्कूल में तीचर या दो टीचर है और पूरा तीचर वी हेन है स्कूल मैं पूझा चाहूंगा तुकर यहां पर उठे हैं इस तारी विदायक को लेकर भी और पूर्र सवाब करेंगे जी पहले साहई करें विगास को लेकर ऊदर फिर जी कुछना चाहता हूं माणनी दयाल इस बघेल से जब 15 साल मंदरी था तो मारों में तसील नहीं खुला लावा लाड वीकुड़ना आज ने कालेज खूल पाया और मानुख कमंदरी चेब हमारे बुपेश बगेल जी ने कालेज खोला तसील खोला तो भाजपाले प्रहुसक् Mahar है और उसको अगर जरुत Society तो अपना बेंक को छोड़े, आज पैसा भी ले रहा है, अपने किराये समय में, सरकार में कांजरेस के समय में उसके घर में भी खुला हुआ है, उसको छोड़े. यह जैसे बोल रहे हैं विकास की बात, आज विकास की बात मैं करना चाहता हूँ, कि नवागड को नगर पंचात हमने बनाए, मारो को नगर पंचात हमने बनाए, नवागड में SDM कारले हमने खोला है, शोया नाला का विकास हम ले करा है, और नवागड का जितना विकास हुआ है वो बाक्राइब को नगर पंचाइद बनाएंगे संभलपुर को नगर पंचाइद बनाएं spreading साजा से साज करोड़ी सैयोंक से हमारे विदान सभा के विदायद कि्रिशी मंत्री बन गए और उत्तर प्रदेश में जा कहा जा रहा है कि पूरे 36 गड़ में फूट प्रोसेसिंग प्लांट है मैं पूछना चाहता हूं कि 36 गड़ के क्रिसी मंतरी के छेत्र में साजा में भी एक फूट प्रोसेसिंग प्लांट है क्या उन्होंने जितनी घोष्णा की थी उसमें से एक भी घोष्णा है कि अमली रू जना सुद्ध पेजल की सिवनात नदी से लेकर हमारे छेत्र के डेड़ सो गाहों में सुद्ध पानी पहुंचाने का काम अगर किसी ने किया तो डॉक्टर रमन सिंग और लाप चंद बापना ने किया वह आपके सामने में दिखाई दे रहा है हमने पड़ पोडी कालेज खोल मैं यह बोलना चाहूंगी कि 15 साल पहले का बेमे तरह और पंद्रह साल पहले का 36 गड़ और अपके बेमे तरह में तुलनात्मा कध्यान करके देखे तो बताये और और यह बात और यह बोलूंगी कि जो धान संबंधि जो क्रिशी संबंधि भायदा है वो अगर किसी सवाल और वार पलेट वार्ट चल रहा है मैं पहले इदर से एक ले ले दो उसको आदाब के बात आणाओ जी जी बेमेतरा में सहीं बोलिये भी दारू बेशने में ही कांग्रे सरकार माहिर है बेमेतरा जीला एक मातरा साजीला होगा कि कलेक्टर के गेट में सराप पकड़ाया इदर से एक लिए एक लिए तो हमें बीजेपी वाले ने सिखाया है आप से हमने दारू बेशने के लिए चलिए इधर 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 पड़ाबट पड़ाबट मैं नवागार्विधान सभा से बोल रहा हूं कांग्रेस सरकार है जो भय और भ्रष्टाचार का प्रतीक है नव अगर विधान सभा में आप देख रहे हैं जो बेमेतर जीला है किरिशी प्रधान छेत्र है और यहां पूरा जितना भी बाहर का जो फेक्टरी है वो यहां लाके लगा रहा है और भ्रष्टाचार यह हैं कि जितना भी स्वेक्षामदान का रासी है वो टोटल जनता के नाम लेते हैं ठीक है ठीक है इधर से कोई जवाब देना चाहिए का इस विशेए पर जीए बोली आप सवाल पुछूंद सब्सक्राइए मैं दिव्यांग संग प्रशन पुछना चाहा था हूं समाज के आखरी व्यक्ति के लिए कांग्रेस सरकार अभी वर्तवान में का करते अ लेकिन दिव्यांग मन के लिए का वर्वाज नहीं उठाओ आप मन यह बहुत जिम्यदार सवाल आया है और दोनों तरफ से में दोनों तरफ से लूंगा कॉंगरेस की तरफ से कोई जवाब देना चाहिए इस विशेए पर कि दिव्यांगों के लिए बहतरी के लिए क्या कि आप लोगों कुछ करना चाहेंगे आप बोल चुके हैं पहले आप बोली हाँ अभी सबसे ज़्यादा जरूवत है ना भाजपावालों को अपने चस्मा के नंबर बदलने की जरूवत है इनको कही विकास ही नहीं दिख रहा है जबके पहले इनके हर अरे सुने बहुत पुछा दिव्यांगों के संदर्ब में कॉंग्रेस पार्टी के सरकार ने क्या किया देखे दिवांग भाईयों के साथ हमारी पूरी सहन बूती है और लगातार जब भी दिव्यांग संक्य अधिकार की बात हुई है मैं आपको बता देना चाहूंगा मैंने अपने इस सरका अधिकार में विदान साब में दिव्यांग संको लेकि प्रस्ट भी लगाया था और उसका उनको लाप भी मिला और उनको योजना का लाप भी मेरा लगा था हर वर्क लिए हमारे कंग्रेस की सरकार योजना बना रही है और 15 साल की जो गलतिया है उनको सुधार्णे में आज योजना पूरे वाडों में चल नहीं पा रही है नगरपालिका में कंग्रेस सरकार है बेमेतरा में कंग्रेस का भी धायक है लेकिन बेमेतरा में पूरे 21 वाडों में मिठे पानी की वहस्ता नहीं है पेजल की वहस्ता नहीं है इसका जवाब कंग्रेस को देना चाहिए जो मिठे पानी की वैस्ता नहीं कर पाते हैं उनको पत्प रहने का अधिकारी नहीं है उनको ततकार इस्ति पहते हैं यह समस्चा तो बहुत पुरानी है और इसके पहले यहाँ पर बीजेपी का भी शत्ता रहा है अधेज जी बताईए क्या किया पानी को लेकर बाकी चीजों को लेकर लगातार आपको जवाब मिल रहे है सीवनात नदी से तीन बड़ा प्रोजेक्ट एक प्रोजेक्ट बेरला साजा और थान खमरिया तक पहुंचाया बड़िया मीठा पानी दूसरा प्रोजेक्ट बना बेमेट सहर के लिए तीसरा प्रोजेक्ट है नवागड बलाक के लिए जो नवागड विदान सब हैं तीन बड़ा प्रोजेक्ट कांग्रेशी पुष्टे क्या किये जिस कलेक्टेट में बैटे हैं वो भारती जन्ता पार्टी सरकार की जो सड़क में चल रहे हैं वो भाजबा सासन काल का है पीछे आप चले जाएं बड़ा बिल्डिंग मिलेगा कि एक जीला के हिसाब से कालेज कैसा होना चाहिए वो सुरूप आप कालेज का बेवे तरह में देखेंगे बेला में आप पार्टेक्निक कालेज मिलेगा आपको मैं बताओं कौन साइसा काम यह आप नवगड जाते हैं नवगड के मेरे बहुत सारे कांग्रेशी साथी बठे हैं कि जा आप यहां से जब ज इलाएं भी मौदूद है को अब ही कह रहे थे कि कांग्रेशी कह रहे थे कि यहां पर किसी विकास दिखता नहीं है इनको ऐसा करके एक कांग्रेशी से आया मैं बताना चाहूंगी कि 36 गर्ड राज किसी ने दिया तो अटल विहारी बाजपई भारती जनता पार्टी के सरका ने बनाया और आप कहते हैं तहसील और इसकी बात करते हैं पहले जीला बना के दिया है उसके बाद तो ही विकास होता और विकास भारती जनता पार्टी के इन सब इन सब के बीच में योगेशी एक महतपुन सवाल दिव्यांग भाई ने पूचा था कि 15 साल आप भी सत्य मे क्या कि आप लोगोंने दिव्यांगों के लिए वह बहुत वाजीब सवाल था उसका जवाप कहीं दिया नी किसी नेशीग मैं तो किसान निता हूं अभी मैं किसी पार्टी में नी हो सभी लोगों के बाद रहा हूँ कान की मसीन नहीं मिल रही है दीवांग Start लेश अगर किसी को भिकास हुआ यह रोड बनी है यह सत्रा किलो्टर की रोड 23 कौरण की लागस से बनी और 17 दिन में 33 जगा उसको पेचिंग किया गया है यही आरोप तो कॉंग्रेस पार्टी आप लोगों के उपड़ लगा रही कि 15 साल में आपने भी यही किया और आप आरोप यहां पर लगा रहे हैं यहां से कोई सवाल चीगे कुछ यूँआ हमारे बीच में बोलिए हम बीज मैं कांग्रेसी लोगों को बताना चाहता हूँ परधान मंतरी जो है परधान मंतरी अवास का पैसा यह लोग रोक के रखा था 8 लग अवास का पैसा जब परधान मंतरी ने उपर से जब हमारे 36 गड़ वाले को बताये जब पता चला कि आप लोग का पैसा 8 लग अवास का प पताना चाता हूं हमारे चातीजगर के समाज में संस्कृती के लिए कई हमारे साथ धोखा धड़ी और समाज के साथ अत्यचार हो रहा है मैं यही बताना चाहता हूं ठीक है ठीक चलिए शले कुल बिलाकर में इस करक्राइब आ पहुंचाना में फटावट सब लोगों से सहाँ पर लूँगा कुछ करना चाहिए जी आप भी कुछ करना चाहिए माहारा जी बताइए मैं दिव्यांग संकर प्रमुक सलाकार हूँ मैं एक ही बात पूछता हूँ कि यह जो योजनाय है योजना जो चल रहा है आज सरकार के बतिर दात के बीच में कांग्रेश रहके जब करना काल आधी तुफान ओला ब्रिष्टी यह उत्यों सब को जहलते हुए जो अच्छा काम करता है उसी के खिलाब क्यों जाता है जनता आग्शार में पानी का एक बी टेंकर नहीं यह रहा है कहीं łड़ातार पानी के बंद वस पांग्रेश ने किया लगातार सवाल लेंगे चलिए चलिए कुछ ताकि जाजाता लोगों तक में पहुशने की कोशिश करूंगा संक्षिप में अपनी बात रखेगा बोलिए बात मैं बताना चाहता हूं कि बेमेतर जिला में जितनी गाउठान बनी होगी वहां गउमेतर और खेगे था जिटार करके चलु करवादे चुछ सब्सक्राइब जवाब ले चुक्राइब और आज 15 साल भाजपा की सरकार थी और चार सल कॉंग्रेस की सरकार है उसमें और अभी में बेमे तरह सहर को देख लो आप कितने विकास हुए हैं और उनके कारेकाल में कितने विकास हैं विधायक जी खुद बैटे बताएंगे मैं आपको बताना चाहता हूं यह कांगरेस की पेवाठे सेंग परणारा की सरकार है कंग्रेस की के वाल भ्रस्टा-4 व्रष्टा-5 भ्रस्टा-4 तर भुपरें सहीं धोखा है ब्रस्टा-4 लूत है ने य Знаद हो जुख नहीं कर विकास हो रही है रंग रोबन के अलवा बेमें तरह में कुछ नहीं हो रहा है अच्छाई को मैं तुलोड़ ऌब बने चैनल जब से कॉभरेस की सरकार रही है तब से सिख्छा का इस सर गिरा चुकी है ठीक है ठीक एक सारे एक साथ कि सारे मुद्द्ध उन्हों उठाए उस पर जवाब ले ताहूं पहले में उसके पाश हाँ जी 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 बुली मेरा नाम प्रमोत कुमर साहू हैं मेरे बच्चे अभी एक साल से जो प्रेना विद्ध्याला उससे भगाया गया है उसकी जाच नहीं हो रहे हैं मैं बार-बार प्रसासन से और जो अधिकारी है उससे निवेदन कर रहूं निस्पक्ष जाच नहीं हो रहा है किस विशे को लिकर मेरे बच्चों को भगाया गए उसका जाच नहीं हो पा रहा है कहां से प्रेणा विद्याला है कठिया से यहां से प्रजन प्रतिनीदी है आशी जी देखीगा इनकी क्या समस्या है और आप भी द्याल दी कुछ उनके समस्या को समझीगा जी बोले बताए तद कालीक सांससा सूसरी सरोज पांडे ने रेल की गोशना की और रेट का मैं पूचना चाहता हूँ भारती जन्ता-पाटी के मित्रोंसे मेरा कि बराइगर की कार्य समिती के बैठक में खुद रमन सिंग कहा था कि कमिशन लेना बंद कर दो नहीं तो सरकार नहीं बनेगे आज इसलिए भारती जनता पाटी का 14 सीट में हैं भाजबाने और विकास की बात करते हैं हमारे जे सरकार फुपेज बगेल की सरकार चाहिए हर वर हो पूर मंतरी की सान नइया और एस राहा है यह सुची में रुकन का नाम है जो ठीक है दयाल दाजी आपके उपर उने ने सवाल जब बताईए जब भार्दी जंदा पार्टी के सरकार था इन लोग धान नहीं पैसा नहीं मिला है अरे क्या हमको फिरिम दिया है क्या अरे धान पैसा दिया है उसके बाद कई किस्तों में पैसा दे रहा है और धान में इतना लूट रहे हैं बोरा बोरा का पैसा दे दिये बोरा का पैसा अज तक नहीं मिला ठीक है एक और मतब संग्षेप में बोली गपर मैं समस्ता हूं सब किसानों के हीद में सबसे ज़र्णी चीज़ होती है बीजली मैं पूछना चाहता हूं कि इन साड़े-4 साल में कितने सब आपने कांग्रेशी भाईयों ने आपने पूछा कि 14 सीट में आप लोग सी बढ़ गए और मैं आप लोग से पूछता हूं कि आने वाला 23 में आपको भी जवाब देना है तो आप जिस मुद्धा को लेके 14 सीट में हमको समेटे हैं उस मुद्धा में कौन सा काम को किये आप आपने डारू को आप बंद करेंगे करके आपने सरकार में आया है आज गरोगर फिकरा है आप द ale आपने किसानों का करजम आप करेंगे बोले हैं सिब सुसाइटिओं कर जमाप वो है कि करदम आप नहीं हुआ उसी प्राइटमेरतों क्वाप नीुए जो संग से में सुमझ लेकिन माननी विधाय काशिस चावड़ा के देती तुम्हें बहुत सार विकास हुआ है और किस मूँ से वोलते हो करके और और पूरे दुर्भाग के जनकी स्थिति है च्छतिस गड़ में केवल बेमेतरा जिला पंजात का पैसा यहां के तीनों नेताओं के नियत खराबी के कारण पेंडिंग है और तीनों नेता प्रस्ताव मांगते हैं और हमारे पैसा का अधिकार मांगते हैं बड़ाबर 30 लाग ने लिये हैं बेमेतरा जिला क्रिसी प्रधान जिला है क्रिसी का मतलब केवल धान या चैनानी है यहां महुं सारे हमरे यादो भाई हैं जो दूख दूख वादन करते हैं और यहां के जो क्रिसी मंत्री घोषना किये थे चार साल पहले कि हम यहां चिलिंग मसीन लगाएंगे केवाल घोषणा किये हैं आज तक यहां पर कोई भी चिलिंग मसीन नहीं लगा है कमिशन की बात करते हैं 22 महिला स्वासाता सुमू से उनका अधिकार और काम छीन कर उसको सरकारी आजना में देकर सारा कमिशन कहां जा रहा है साथ बोल रहा हूं मैं यहां पुछ रहों नवागण siac jarik के हमारे विधायग जी कहा है घूरदै किर लाये बहुत ब्रुग की बात है सबProfों निपर सवाल कॉनि में पिछले साल सवाल से श्रेकριत बचOOD रूप सब्सक्राइब फोटमर्र दान वें नवबिंदान सब्सक्राइब अटमा heartfelt आत्मानन्द श्कूल खुलने से सिक्षा का इस्थार बढ़ा है। ना कि सिक्षा का इस्थार घ्टा है। आप सब पूछ चूब पूर जी। आज सबसे बहुत बड़ी बात ये है कि कांगरेस्टी भाई लोग इतना ढों करते हैं। इतना दिन्डोरा बिटते हैं विकास का, ये सारा विकास हमारे भारती जन्ता पार्टी का किया हुआ है, आज जो भी है, आज ये तो धान खरीदी है, पंद्रा कुंटल धान हमारे भाजपारे करीदा, पीडिये सिस्टम, जो आज गाउं-गाउं में एक एक रुपे किलो में चावल मिल रहा है, हमारी भारती जन्ता पार्टी के द्वारा मिला, इन लोगों ने बेरोजगारी, भरस्टा चार, अत्या चार, लूट, इसके सिवा और कुछ नहीं किया है, अभी सामने ये दो हजार मैं आप बैमेत्र जीला में आय हो, तो मैं प्रदेस की बात करता हूं बेमेतरा जिले के मुख्याले में आपाए हो नगर पार्षत को नगर पालिका में बैठना पड़ता है विकास करने के लिए कि अपने जंता के काम की है हमने पिछले अभी दो वाड में चल रहा है इनका सवाल वह था आगर पालिका द्यक्षकों लिकर वह मारी बीच मौजूद है उनका जवाब लेते हैं आरो प्रत्यारों से बचे अमलोग स्कृष्च यहाँ से निकले तब तो बहतर है मुझे बोला जाता है कि मैं कम बोलती हूं मैं यहां बोलना चाहती हूं कि हम कारिक मुझे एक बात बताईए कि आपका नाम बड़ा होता है कि काम बड़ा होता है आदमी का काम बड़ा होता है और हम काम करने पर विजवास रखते हैं हम नाम कमाने पर विजवास नहीं रखते अब किसी के बोलने समुदर हमेशा क्वाराता है लेकिन जब उसमें भूचा लाता है तो सभी चीजों को पाखे ले जाता है तो नारी को कभी कम ने जटाइब है चाहिए चले मेंट हमारे चाहिशा पर बात कर रहे थे आत्मानंद पूरा तो शक्षा के शेत्रम में वह वाल है इनके मंत्री पूर मंत्री प्रिज मोहन अगरवाल जी इनके केंद्री राचि मंत्री रेड़का सीजी आत्मनम्न प्रवेश की के लिए अनुसंसा कर रहे हैं इन्हें बताना चीह हूं को कि यह ऐसे इसकूल में प्रशा की जुरत क्यों चलिए चलिए तो खुल मिलाकर नवागर से आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश जन कारवा फिलाल इस कारिकर में इतना ही मुद्दों पर और अन्समट को रखर लगातार आगे भी बात होती रहेगी जन कारवा का हमारा से चल जा रही है कल मद्यपदेश से देखिए ज जन कारवा नमस्कार